नमस्कार, मैं हूँ चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं CB Live. चार जून को देश में 18वीं लोकसभा के नतीजे आ गए। इन नतीजों में अब की बार 400 पार का बीजेपी और एनडीए का नारा हवा हवाई साबित हुआ। बीजेपी 240 सीटों पर आकर थम गई तो एनडीए 290 इक्यानवे पर आकर रुक गया। खैर, एनडीए अलायंस को बहुमत मिल गया और वो 8 जून को सरकार बनाने जा रहे हैं। लेकिन इस समय विपक्षी इंडिया गठबंधन के लोग खासे खुश हैं। खुश क्यों हैं कि वो कामयाब रहे मोदी को 400 पार जाने से और बीजेपी को अपने दम पर मेजोरिटी लाने से रोकने में वो कामयाब रहे। इसमें वो संतुष्ट हैं, उनको बधाई। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि मोदी और एनडीए 400 पार तो ठीक है, 300 पार भी नहीं हो पाए, और ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस तिरपन सीटों से निन्यानवे पे पहुँच गई और अलायंस 230 को पार कर गया। यहाँ पर भले ही इंडिया अलायंस खुश हो सकता है, लेकिन मुझे लगता है, यहाँ पर मैं मेरा विश्लेषण दे रहा हूँ, आप अंत तक सुनिएगा, आप उससे सहमत हो न हो अलग विषय है, लोकतंत्र है, आपको असहमति का अधिकार है, लेकिन मुझे लगता है कि इंडिया अलायंस से ज़्यादा इस प्रदर्शन के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो वो है बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व। नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी ने पार्टी के भीतर और पार्टी के बाहर जो तानाशाही रवैया अपनाया, देश की कुछ जातियों के स्वाभिमान और सम्मान पर फोकस नहीं किया, ध्यान नहीं दिया, उनकी उपेक्षा की, ये उसके कारण बीजेपी की घटी हुई सीटें हैं। विस्तार से आप समझिए इसको। आपने देखा होगा पूरे देश के नतीजों को, लेकिन बीजेपी को सबसे ज़्यादा झटका और नुकसान उठाना पड़ा यूपी में, उसके बाद महाराष्ट्र में, उसके बाद पश्चिम बंगाल में, हरियाणा में और राजस्थान में। अब आपको मैं सिलसिलेवार बताता हूँ, ये मेरा विश्लेषण है, ज़रूरी नहीं है कि आप सहमत हो, फिर से कह रहा हूँ। शुरुआत करते हैं यूपी से। यूपी के महू एक इलाका है, वहाँ के एक अफसर हैं, आईएएस अफसर है अरविंद शर्मा। अरविंद शर्मा आईएएस थे और गुजरात केडर के अफसर थे। जब प्रधानमंत्री मोदी 2001 में गुजरात के सीएम बने, तब उनको अपने कार्यालय में उन्होंने अपने साथ किया। और अरविंद शर्मा इतने खास अफसर थे कि जब तक मोदी गुजरात के सीएम रहे, अरविंद शर्मा उनके साथ रहे। और जैसे ही प्रधानमंत्री के रूप में संसदीय दल ने प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी का चुनाव किया और प्रधानमंत्री के रूप में मोदी शपथ लेते, उसके पहले अरविंद शर्मा की पोस्टिंग पीएमओ में हो चुकी थी। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि वो कितने करीब थे। पीएमओ में उन्होंने काम किया। 2020-21 में 18 महीने पहले रिटायरमेंट के उन्होंने टेम्पररी या कंपलसरी रिटायरमेंट ले लिया। समय के पूर्व ही उन्होंने सेवानिवृत्ति ले ली और उसके बाद उनको लखनऊ भेजा गया। योगी जी से ये कहा गया कि इनको एमएलसी बना दिया जाए। एमएलसी यानी कि विधायक के समकक्ष होता है, कुछ राज्यों में विधान परिषद की व्यवस्था जिसमें यूपी में भी है। एमएलसी बना व्यक्ति चीफ मिनिस्टर भी रह सकता है। एमएलसी बना दिए गए अरविंद शर्मा। उसके बाद उनको योगी को ये कहा गया कि इनको आप डिप्टी सीएम बनाइए। तब योगी के कोई लगा कि ये मेरी निगरानी के लिए भेजे गए अफसर हैं। उन्होंने इनकार कर दिया, दबाव बना। आपको याद होगा तो 2021 में एक महीने ये एक्सरसाइज चली थी कि योगी को हटा दिया जाए। संघ के लोग, बीजेपी के लोग तमाम लखनऊ जाते थे, फीडबैक लेते थे, दबाव बनाने की पूरी कोशिश थी, लेकिन योगी ने कह दिया कि आप हटाना चाहें तो हटा दीजिए, लेकिन मैं इनको डिप्टी सीएम नहीं बनाऊंगा। चूँकि बाईस में 2022 में विधानसभा के चुनाव थे, इसलिए योगी की बात, योगी को नाराज़ करना ठीक नहीं था। मन महसूस कर अरविंद शर्मा और अमित शाह रह गए। बाईस के चुनाव हुए, उसके बाद योगी पर दबाव बनाकर अंततः उत्तर प्रदेश सरकार में उनको ताकतवर विभागों का मंत्री अरविंद शर्मा को बना दिया गया। कहते हैं, चर्चाएं हैं कि अरविंद शर्मा इतने पावरफुल हो गए कि अमित शाह खेमे की ओर से कई बार ये संदेशा जाता था यूपी के मंत्री और एमएलए को कि आपको इनसे मिलकर काम करना है। जाहिर सी बात है कि योगी पर निगरानी लगा दी गई थी। इसे बीजेपी के लोग पीएम मोदी का यूपी के डेवलपमेंट के प्रति एक एजेंडा मानते हैं, लेकिन चूंकि योगी आदित्यनाथ राजपूत समाज से आते हैं, इसलिए योगी को कमजोर करने की कोशिश से यूपी के राजपूत समाज में नाराजगी पैदा हुई। नाराजगी बढ़ी, सभी नाराज थे ये नहीं कह रहा हूं, लेकिन एक बड़ा धड़ा नाराज होने लगा। अरविंद शर्मा जातिवाद भी बढ़ाते रहे, गुटबाजी भी बढ़ाते रहे और नतीजा वहां पर नकारात्मक माहौल बना। और इसी बीच जब गुजरात में पुरुषोत्तम रूपाला ने जब राजपूतों का अपमान किया और उसके बाद जो पुलिस ने उनके विरोध प्रदर्शन के दौरान व्यवहार किया, उसके वीडियो तमाम वायरल हुए राजपूत ग्रुपों में और उसकी आंच गुजरात से निकलकर राजस्थान में और उत्तर प्रदेश में पहुंची। यही वजह है कि राजस्थान का राजपूत समाज नाराज हुआ और बीजेपी को बड़ा झटका लग गया। राजपूत समाज राजस्थान में इसलिए भी नाराज हुआ क्योंकि जो बाड़मेर की सीट थी वहां पर रविंद्र सिंह भाटी को हक होने के बावजूद भी टिकट नहीं दिया गया। नतीजा आसपास की तमाम सीटें बीजेपी को गंवानी पड़ी।
तो यूपी की हम बात कर रहे थे, राजस्थान का मैंने आपको बता दिया कि राजस्थान में क्यों नुकसान हुआ। तो यूपी में भी ये वाली आँच गुजरात वाली पहुँच गई थी। इससे नाराज़गी बढ़ी तो यूपी के राजपूत वोटर बीजेपी से नाराज़ हुआ। पूरा नहीं हुआ, लेकिन एक बड़ा धड़ा हुआ। दलितों की बात करें, जो मायावती का दलित वोट बैंक फिक्स था, जो हमेशा बसपा को मिलता था, बीजेपी को उससे ये फ़ायदा होता था कि बसपा के वोट उनके विरोधियों को नहीं जाते थे, सपा और कांग्रेस को, वो बढ़ जाते थे। लेकिन जिस तरीके से अमित शाह ने पूरी तरीके से रिमोट कंट्रोल से बसपा को चलाना शुरू कर दिया, पब्लिक डोमेन में ये चीज़ आ गई, मीडिया रिपोर्ट्स बन गई, सोशल मीडिया पर ये आ गया, आकाश आनंद को बीजेपी के कहने पर मायावती ने हटाया और जिस तरीके से कई उम्मीदवारों को बदला बसपा ने बीजेपी के कहने पे, उससे उनके दलित वोट बैंक को ये संकेत चला गया कि बहन जी बीजेपी के इशारे पर चल रही हैं और नाराज़ होकर दलितों का एक बड़ा वोट बैंक सपा बसपा में शिफ्ट हो गया। ये वजह थी यूपी में बीजेपी के कमज़ोर प्रदर्शन की। अब इसे आप योगी के खिलाफ, योगी का के नेतृत्व में कमज़ोर प्रदर्शन मान लीजिए या कुछ भी मान लीजिए, लेकिन अंदर खाने की वजह ये थी। राजस्थान के मैं आपको बता चुका हूँ। अब आता हूँ हरियाणा पे। जाट लैंड जितना भी है वो इसका एक हिस्सा राजस्थान में टच होता है, एक बड़ा हिस्सा हरियाणा में होता है। दिल्ली के आसपास और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कैराना, मेरठ और आदि कई सीटों पर उसका असर होता है। जाट क्यों नाराज हो गए? हरियाणा में जाटों ने पहली बार बीजेपी की 10 साल पहले विधानसभा में सरकार बनाई, संसद में सारी सीटें दे दी, लेकिन आपने जाटलैंड होके भी हरियाणा में जाट सीएम नहीं दिया। मोदी जी ने मनोहर लाल खट्टर को जाट जो सीएम बना दिया, जो कि नॉन जाट जाट थे और कभी उनके रूम पार्टनर हुआ करते थे। उनकी एकमात्र योग्यता थी मोदी जी का रूम पार्टनर होना। जब उनको हटाया और नायब सिंह सैनी को बनाया, तब नायब सिंह सैनी भी जाट नहीं थे। तो जाटों की पहले नाराजगी ये, दूसरी नाराजगी हाल ही में जब किसान मूवमेंट शुरू होने वाला था तब हरियाणा के रास्ते किसान घुसने वाले थे। जब दिल्ली और हरियाणा की बॉर्डर पर जो बाड़ाबंदी की गई दिल्ली पुलिस की ओर से, सीआरपीएफ लगाकर, पैरामिलिट्री लगाकर, ड्रोन से किसानों पर आँसू गैस के गोले बरसाए गए, ये चीज़ से जाट किसान नाराज हुए। और तीसरा, आपको याद होगा ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जब जिस तरीके से महिला पहलवानों ने प्रदर्शन किया था, यौन प्रताड़ना का आरोप लगाकर धरना महीने भर तक दिया था, लेकिन उनकी ठीक ढंग से नहीं सुनी गई। जाट समुदाय से वो सभी आती थी, उनके आँसू जाटों ने देखे।
गुस्सा इस कदर था कि जब ब्रजभूषण की जगह उनके बेटे को टिकट दे दिया तो इससे भी जाट समुदाय नाराज़ हुआ। और यही वजह है कि हरियाणा और पश्चिमी यूपी और जो राजस्थान का एक दो सीटें जहाँ जाट बहुल हैं, उन सभी सीटों पर बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा। तो सीधे तौर पर यूपी, हरियाणा और राजस्थान, ये तीन राज्यों ने एक बड़ा गड्ढा बीजेपी को दे दिया। यहाँ से उम्मीद ही बीजेपी नहीं कर रही थी। चौथा स्टेट आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में क्यों हारे? देखिए, पहले शिवसेना जो थी उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली, उसने बीजेपी से गद्दारी की थी, ये सच है, क्योंकि बीजेपी के साथ मिलकर विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन सीएम बनने के लालच में उद्धव ठाकरे एनसीपी और कांग्रेस से हाथ मिलाकर बीजेपी को धोखा दे गए। जनता में बहुत सहानुभूति थी बीजेपी को लेकर, लेकिन ये सहानुभूति कहाँ खत्म हो गई? ये सहानुभूति तब खत्म हो गई जब ऐसा ही बीजेपी ने किया, उद्धव ठाकरे की पार्टी को तोड़ दिया। एकनाथ शिंदे की शिवसेना अलग हो गई। दूसरा, आपने राकांपा को तोड़ दिया, शरद पवार की पार्टी को, और उन अजीत पवार दादा को लेकर आ गए जिन पर आपने पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का स्कैम का आरोप लगाया था। आपकी केंद्रीय एजेंसियाँ उन पर चार्जशीट करने वाली थी, लेकिन जैसे ही वो आपके साथ आए, आपकी सरकार मज़बूत हो गई, वैसे ही आपने क्लीन चिट अजीत पवार और उनकी पत्नी को दे दी। तो महाराष्ट्र की जनता इस चीज़ को आपने इलेक्शन कमीशन से या सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए भले ही इस तोड़फोड़ को अप्रूवल ले लिया, लेकिन जनता ने आपको अप्रूवल नहीं दिया, जनता ने आपको पनिशमेंट किया। यही वजह है कि महाराष्ट्र में एक बड़ा नुकसान बीजेपी हो गया। दूसरा, महाराष्ट्र में जो कद्दावर नेता हैं <clears throat> फडणवीस, उनको भी नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने कमज़ोर किया। जो कभी मुख्यमंत्री रहा उसको आपने डिप्टी सीएम बना दिया, उसके बाद एक और डिप्टी सीएम बना दिया अजीत पवार को, तो फिर पचास फ़ीसदी का पावर रह गया। उनके समर्थक नाराज़ हुए। ये एक महाराष्ट्र की वजह है। अब आपको मैं बताता हूँ कि एक अन्य वजह क्या है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अन्य वजहें क्या हैं। देखिए, डिक्टेटरशिप, तानाशाही इस देश में जनता स्वीकार नहीं करती। पहली तानाशाही इंदिरा गांधी ने की थी, मीसा कानून लगाया था, आपातकाल लगाया था। नतीजा क्या हुआ? सतहत्तर के चुनाव में बुरी तरह इंदिरा गांधी की पार्टी हारी, इंदिरा गांधी को जेल जाना पड़ा। लेकिन जिस इंदिरा गांधी को आपने जेल भेजा जनता सरकार ने, उसी इंदिरा गांधी को जनता ने जनता ने तीन साल बाद फिर से भारी बहुमत से बिठा दिया, क्योंकि तब ये माना गया कि अब जनता पार्टी की सरकार तानाशाही कर रही है।
यहाँ मोदी सरकार अपने एजेंडे के साथ बहुत अच्छा काम कर रही थी। मैं तारीफ भी करता हूँ कई मुद्दों पर। 370 हटाने की ताकत मोदी में थी, मोदी ने हटाया, कश्मीर को शांत किया, पाकिस्तान को उसकी औकात बताई, विश्व स्तर पर भारत को मजबूत बनाया, श्री राम मंदिर बनाया, देश भर में एक्सप्रेसवे और हाईवे का जाल बिछाया, वंदे भारत जैसी ट्रेनें आई, देश की इकोनॉमी आगे बढ़ी, इन सब में मोदी की तारीफ है। लेकिन पार्टी के भीतर और अंदर जो डिक्टेटरशिप थी, तानाशाही थी, वो जिस तरीके से बढ़ रही थी, उससे बीजेपी को एक बड़ा नुकसान पहुंचा। अब भीतर की तानाशाही क्या थी? आप देखिए कि अमित शाह को भविष्य में कोई दिक्कत न हो, उसके लिए जो क्षेत्रीय नेता हैं उनको हाशिए पर डाला गया। शिवराज सिंह जैसे चौहान जैसे नेता को, जिसके कारण मध्य प्रदेश में आपको अभी भी उनतीस सीटें मिल गई लाडली बहना योजना से, उन नेता को उनका इस्तेमाल पूरा किया गया, उनके चेहरे का इस्तेमाल किया गया, उनके प्रबंधन का इस्तेमाल किया गया, लेकिन जैसे ही सरकार मध्य प्रदेश में बनी उनको हटा दिया गया, डॉक्टर मोहन यादव को बना दिया गया। क्या ये इंटरनल डिक्टेटरशिप नहीं है इस नाम पर कि पार्टी कार्यकर्ताओं को मौका देती है? अगर ऐसा था तो आप जनता के बीच में उस कार्यकर्ता का नाम पहले रख देते। आपने वसुंधरा राजे को राजस्थान में अलग थलग कर दिया, हाशिए पर डाल दिया, जवाब आपको वहाँ मिल गया। छत्तीसगढ़ में आपने रमन सिंह को, तो मध्य प्रदेश में नरेंद्र सिंह तोमर को स्पीकर बनाकर उनको आपने लगभग रिटायर्ड कर दिया। मनोहर लाल खट्टर को आपने हटा दिया, नितिन गडकरी को आपने संसदीय बोर्ड से हटा दिया, शिवराज सिंह चौहान को आपने संसदीय बोर्ड से हटा दिया। जो मास लीडर हैं, क्षेत्रीय लीडर हैं, जिनके कारण पार्टी का कैडर है, आप उनको हाशिए पर डाल रहे हैं। पार्टी के भीतर भी नाराजगी थी, पार्टी का एक धड़ा वोट देने नहीं निकला, पार्टी का एक धड़ा आपको समर काम करने के लिए नहीं निकला, उसका भी ये परिणाम है। और उस पर तुक्केबाजी ये कि जेपी नड्डा मीडिया में इंटरव्यू देते हैं कि जब बीजेपी छोटी थी तब उनको आरएसएस की ज़रूरत थी, अब आरएसएस की उतनी ज़रूरत नहीं है। जबकि सभी जानते हैं कि आरएसएस बीजेपी का मदर ऑर्गेनाइजेशन है, मात्र संगठन है, या जहां से वो ऊर्जा और विचारधारा हासिल करती है वो संगठन है। लेकिन ऐसा बोल के आपने संघ को भी नाराज़ किया। देश भर से रिपोर्ट्स हैं कि संघ कुछ जगहों पर सक्रिय रहा, लेकिन ज़्यादातर जगहों पर संघ उदासीन बना रहा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि खिलाफ हुआ, उदासीन बना रहा, और ये उदासीनता भी यहाँ पर नंबरों में दिखाई पड़ती है।
अब बाहरी डिक्टेटरशिप की बात करें, माना अरविंद केजरीवाल ने शराब घोटाला किया होगा, माना शिबू सोरेन के बेटे हेमंत सोरेन ने ज़मीन घोटाला किया होगा, लेकिन आप गिरफ्तारी की टाइमिंग देखिए, जब विधानसभा चुनाव होने को है, आचार संहिता लगने को है, उस समय आप हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करते हैं। जब आचार संहिता घोषित हो जाती है दिल्ली की सीटों पर कैंपेन का, तब आप अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करते हैं। सवाल ये नहीं, भले आपने दिल्ली की सातों सीटें जीत ली है, लेकिन जो बुद्धिजीवी वर्ग है देश का, वो इन चीज़ों को देखता है, क्या सही है क्या गलत है, ये सब देखता है। आप अग्निवीर जैसी योजनाएं लेके आते हैं जो बेरोजगारों को चढ़ाने वाली है, उनके जख्मों पर नमक मिर्ची लगाने वाली है। पहले ही वो रोजगार के लिए संघर्ष कर रहे हैं और चार साल का एक ऑफर दे रहे हैं आप। तो ये इससे आपको हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तमाम उत्तर भारत में नुकसान हुआ है। लेकिन दिक्कत यह है कि जब व्यक्ति को अहंकार आता है तो उनको ये लगता है कि मैं जो कह रहा हूँ, मैं जो सोच रहा हूँ, ये ब्रह्म वाक्य है, सभी इसको स्वीकार करेंगे, सभी इसको मानेंगे। ऐसा होता नहीं है। देश में कुछ जाति ऐसी हैं जो जब अपनी वाली पे आती हैं तो न वो मरने से डरती हैं, न मुकदमेबाजी से डरती हैं, और आपको आपकी हैसियत बता देती हैं, बता दी गई। तो ये रहे वो कारण जो मुझे लगता है कि क्यों आखिर बीजेपी के नंबर कम हुए, बीजेपी की कैसे 60-70 सीटें कम हो गई, कैसे एनडीए की 80-90 सीटें कम हो गई, क्यों 300-400 पार नहीं पहुंच पाए, क्यों 300 पार नहीं पहुंच पाए, ये उसकी वजह थी। हो सकता है आप सहमत हो ना हो, कमेंट बॉक्स आपके लिए है, कमेंट्स कीजिएगा। आपको गुस्सा आ रहा होगा तब भी आप लिख सकते हैं। आपकी विचारों का स्वागत है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।